Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नमस्ते, राधे राधे। दुआ करता हूँ आप अपनी जिंदगी में पॉजिटिव रहते होंगे, पॉजिटिव सोचते होंगे, आगे बढ़ने की कोशिश करते होंगे। आज इस tarot card reading में हम जानने की कोशिश करेंगे कि अगले कुछ घंटों में आपके पर्सन की क्या होंगी current feelings. अगले कुछ यानी कि 72 आवर्स में आपके पार्टनर क्या सोचेंगे, क्या हो सकता है उनकी तरफ से एक्शन, या क्या चल रहा है उनके दिमाग में और उनकी तरफ से, मतलब क्या आप देख सकते हैं, कॉल आ सकते हैं, मैसेजेस आ सकते हैं, no contact सिचुएशन है, क्या वो खत्म कर सकते हैं, अगर ब्लॉक किया है तो क्या अनब्लॉक कर सकते हैं, क्या आपको स्पाई कर सकते हैं। सब चीजें हम डिस्कस करेंगे आने वाले कुछ ही घंटों में क्या होगा आपके जीवन में। ये टाइमलेस रीडिंग है, जब भी देखेंगे उस वक्त आपके साथ रेजोनेट होगा। जनरल रीडिंग है तो जो भी रेजोनेट होता है, जो भी मैच होता है, जो भी आपको लगता है कि मेरा सिचुएशन है वही लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए। किसी और की एनर्जी पिकअप हो जाती है यहाँ पर, क्योंकि कार्ड्स पर जो tarot card reading होता है जनरल होने के कारण सबकी एनर्जी पिकअप होती है। आपके पार्टनर की हो सकती है, किसी और के पार्टनर की भी हो सकती है। जनरल रीडिंग होने के कारण सभी राशि वालों के लिए होता है, भले इसमें स्ट्रांगली कुछ राशियां आ जाती है, लेकिन सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए रीडिंग होता है। चाहे आपका सोलमेट कनेक्शन है, चाहे आपका कार्मिक रिलेशनशिप है, चाहे आप सिंगल हैं, मैरिड हैं, मैरिड पर्सन से प्यार करते हैं या दोनों सिंगल हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, जेंडर स्पेसिफिक भी नहीं है। तो प्लीज पॉजिटिव रहकर अपने पार्टनर को जरूर याद कीजिए जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं। साथ ही साथ अगर आप पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं, अपनी बर्थ डेट के अनुसार आप जानना चाहते हैं कि कौन सा क्रिस्टल ब्रेसलेट आपके लिए अच्छा रहेगा, आपका फ्यूचर आने वाले महीनों में, अगले साल में कैसा रहेगा, तो बुक कर सकते हैं। लव लाइफ के बारे में जान सकते हैं, फ्यूचर के बारे में जान सकते हैं, नेम करेक्शन कर सकते हैं। हो सकता है कि आपका नेम आपको सक्सेस नहीं दे रहा है तो आप चेकआउट कर सकते हैं कि क्या आपका जो नाम है आपके लिए सही है या उसमें कुछ लेटर्स डालकर आपको करेक्शन करना चाहिए। ये सब कुछ पर्सनल रीडिंग आप बुक कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन के ऊपर है और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ मुझे मैसेज करनी है। तो चलिए जल्दी से पार्टनर को याद कीजिएगा। हम जानते हैं कि उनकी क्या है current feelings और आने वाले कुछ घंटों में क्या हो सकता है उनकी तरफ से नेक्स्ट एक्शन, यानी कि 72 आवर्स यानी कि 3 दिन के अंदर क्या एक्शन हो सकता है। देखेंगे नेक्स्ट 72 आवर्स में आपके पर्सन आपको लेकर क्या एक्शन लेने वाले हैं, क्या सोचने वाले हैं, क्या उनकी FEELINGS रहने वाली है आने वाले 72 घंटे में। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं, एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, मुझे बताएं। जितने भी मेरे व्यूअर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं, उनके पर्सन की current feelings और फ्यूचर FEELINGS प्लीज बताएं। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें।
सबसे पहला कार्ड है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स। ऐसा मुझे लगता है ना कि पर्सन, अगर पर्सन को किसी ने कैद करके रखा है, पर्सन को किसी ने जैसे कि जादू छा गया है इनके ऊपर और आपको छोड़कर किसी और की तरफ गए हैं, या फिर ऐसा मुझे लगता है कि पर्सन ईगो एटीट्यूड में रहे हैं अभी तक, तो ये बात करने की कोशिश जरूर करेंगे क्योंकि क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं डिसीजन मुझे लगता है, फायर साइन लगता है, अचानक ये पर्सन को आपकी याद आ सकते हैं, पैशनेट हो सकते हैं पर्सन आपको लेकर, या आपके साथ जो बिताया हुआ वक्त है उसमें कहीं ना कहीं आपको मिस करेंगे। बहुत ज्यादा मिसिंग एनर्जी मुझे लगती है, साथ ही साथ बहुत ज्यादा एम्बिशियस। एट ऑफ वॉन्ड्स आपकी तरफ आने की कोशिश यहाँ पर मुझे नजर आती है कि इनको ट्रैवल करके आना है, आपसे मिलना है। ट्रैवलिंग की एनर्जी बहुत ज्यादा है। अगर ये आपके नजदीक है, आपको लगता है कि तीन दिन के अंदर का सफर है या दो दिन के अंदर का सफर है, कुछ ही घंटों में हो सकता है, तो ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आकर एक सरप्राइज दे सकते हैं। हो सकता है कि दो तीन दिन में आपका बर्थडे है तो ये पर्सन आना चाहते हैं, कुछ प्लान कर रहे हैं, सरप्राइज हो सकता है। अचानक केक लेकर आ सकते हैं, अचानक कुछ गिफ्ट लेकर आ सकते हैं, अचानक बुके लेकर आ सकते हैं अगर आपका जन्मदिन है तो। तो मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली ऐसी FEELINGS लगती है कि पर्सन की एक्टिविटी जो है ना वो बहुत ज्यादा रोमांटिक भी है, बहुत पैशनेट है और आपकी तरफ आने के बारे में सोचने वाले हैं अगले कुछ घंटों में। ये मुझे स्ट्रांगली यहाँ पर फील होता है उनकी एनर्जी कि उनको आना है, उनको नहीं रुकना है, उनके ऊपर अगर बंधन है, उनके ऊपर रेस्ट्रिक्शन है, किसी ने उनको बोला है कि तुम वहां नहीं जाओगे, उसको नहीं मिलोगे, उसके साथ रिश्ता नहीं रखोगे, तो भी ये पर्सन चुपके से आ सकते हैं, अचानक आ सकते हैं, ऑल ऑफ अ सडन आ सकते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी आ रही है। प्लीज अपने पार्टनर का नाम जरूर लीजिएगा। क्या बात है, आप एक दूसरे के लिए बने हो, क्योंकि यहाँ पर क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, उसके बाद किंग ऑफ वॉन्ड्स आप देख सकते हैं। यानी कि जैसी फायर आप में लगी है, जैसी आग इस तरफ लगी है, वही सेम आग उस तरफ भी लगी है। यानी कि एक दूसरे से प्यार जो आपका है बहुत ही ज्यादा गहरा है। भले आपको लगता है ना जाने तो पार्टनर आना है जब आना है, लेकिन दिल ही दिल में सोचते हैं कि काश आ जाए, मेरा बर्थडे है आ जाए, या मेरे घर में फंक्शन है आ जाए, या कुछ ना कुछ ऐसा आपको लगता है कि बहुत दिन हो गए आपको उस पर्सन से मिलना है, बहुत दिन हो गए आप उनको बहुत ज्यादा मिस कर रहे हो, आपको लगता है कि पार्टनर कम से कम मेरे बारे में सोचे और वो मिलने आए, तो मुझे ये लगता है पॉसिबल है। आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हुए हो, किंग और क्वीन की एनर्जी, यानी कि आप दोनों राजा रानी हो। और ऐसा मुझे लगता है कि आप उनके दिल की मलिका हो या वो आपके दिल के राजकुमार हैं, इस टाइप की FEELINGS यहाँ पर है।
एक दूसरे को लेकर लव FEELINGS है और आगे भी आपको कंटिन्यू करने का जैसा मन करता है ना कि इस रिश्ते को आगे लेकर जाना है, तो सेम सिचुएशन मुझे यहाँ पर पर्सन की भी लगती है। उनको भी लगता है कि आगे लेकर जाना है इस रिश्ते को, कुछ भी हो मुझे चाहिए इस ये रिश्ता, ऐसी उनकी FEELINGS है। कहीं ना कहीं अगर आप बहुत ज्यादा कमांडिंग हो, आप बहुत ज्यादा एम्बिशियस हो, आप बहुत ज्यादा कंट्रोलिंग हो, तो वो भी कहीं ना कहीं आपको टक्कर देने वाले हैं। ऐसा मुझे लगता है दोनों का स्वभाव सेम है। मतलब अगर आपको गुस्सा आता है तो उनको भी डबल गुस्सा आता है, इस टाइप का है रिश्ता। तो कहीं ना कहीं एक दूसरे को समझते भी है, इस रिश्ते में प्यार भी है, लेकिन लड़ाई भी है, ये मुझे नजर आता है। तो आने वाले कुछ घंटों में मुझे लगता है कि पर्सन आपकी तरफ आने के बारे में सोच रहे हैं, आपको सरप्राइज देने के बारे में सोच रहे हैं, ऐसे कुछ बंधन से निकलना चाहते हैं, थोड़ा सा उड़ना चाहते हैं। हो सकता है कि काम का प्रेशर है, ये कहीं अथॉरिटिव पोजीशन पर काम करते हैं, जैसे कि बॉस है किसी कंपनी के या एग्जीक्यूटिव पोस्ट पर है, गवर्नमेंट जॉब में है और छुट्टियां नहीं मिलती हैं, इनके अंडर बहुत से लोग काम करते हैं, या इनका खुद का रेस्टोरेंट है, इनका खुद का होटल है, कुछ बिजनेस है, शॉप है जहां पर ये रोज बंद नहीं कर सकते, छुट्टियां नहीं ले सकते, ऐसा कुछ काम करते होंगे जरूर। या इनका जिम भी हो सकता है क्योंकि फायर साइन है। तो मुझे यहाँ पर ऐसा लगता है कि पर्सन कहीं ना कहीं बहुत काम में बिजी है, काम को लेकर ये फोकस्ड है, इनको बहुत कुछ पाना है जिंदगी में, तो इसकी वजह से आपको शायद वक्त नहीं दे रहे हैं। लेकिन आने वाले कुछ दिनों में इनकी मुझे एनर्जी आपसे स्ट्रांगली मिलने के बारे में मुझे नजर आते हैं जरूर। यहाँ पर क्या बात है, सेवन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, यानी कि सोच समझ कर पर्सन ये आपके दिल में इनको जगह बनानी है, आपकी जिंदगी में फिर से जगह बनानी है, इस रिश्ते को ठीक करने के बारे में सोच विचार कर सकते हैं। ये पर्सन ऐसा मुझे लगता है कि आपको कॉल मैसेज करने के बारे में सोच रहे हैं। ये पर्सन को पता है कि बहुत दिन हो गए, आपका रिएक्शन क्या होगा, लेकिन पर्सन को वो कुछ भी नहीं लेना देना है, उनको बस आपसे बात करनी है, उनको बस आपके साथ रिश्ता ठीक करना है। सेवन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी ये भी कहती है कि पर्सन हर तरीके से ट्राई करेंगे आपको मनाने के लिए, हर तरीके से कोशिश करेंगे इस रिश्ते में अपना हंड्रेड परसेंट देने के लिए। अभी तक ये पर्सन दूर रहे होंगे तो उसकी कुछ ना कुछ मजबूरी हो सकती है जो कि वो कहीं ना कहीं आपको बता सकते हैं। यहाँ पर एट ऑफ वॉन्ड्स ये कहते हैं कि भागकर दौड़कर आपकी तरफ आने की एनर्जी, और सेवन ऑफ वॉन्ड्स कि इन्होंने फैसला बना लिया है कि आपकी तरफ जाना है या आपकी तरफ आना है और आपसे मिलना है, तो यह होकर रहेगा।
कहीं ना कहीं पॉजिटिव कार्ड, चारों कार्ड्स बहुत ही पॉजिटिव स्टार्टिंग में आए हैं और मुझे यहाँ पर इतना ही लगता है कि किसी की बुरी नजर आप लोगों को ना लगे। अगर कोई मना करता है, अगर आपको कोई कहता है ना कि क्यों तुम जा रहे हो उससे मिलने, उसने तो तुम्हें अवॉइड किया था, उसने तो तुम्हें ब्लॉक किया था, उसने तो तुम्हारे साथ रिश्ता तोड़ा था, तो वो आपको बात नहीं सुननी है। साथ ही साथ आपके पार्टनर भी नहीं मानेंगे अगर उनको कोई रोकने की कोशिश करता है कि क्यों उसके साथ तो तुम्हारा फ्यूचर है ही नहीं, अगर ऐसा कोई कहता है आपके पार्टनर को तो वो बात नहीं मानेंगे, क्योंकि क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है जिसमें कि एक काली बिल्ली नजर आती है। फाइव ऑफ सोर्ड्स, यानी कि मैंने जैसे कहा ना कि पर्सन किसी की नहीं सुनेंगे, उनको जो सही लगता है, उनको जो अच्छा लगता है वही करेंगे और सबसे लड़ने के लिए तैयार हो गए अभी पर्सन, क्योंकि उनको जीतना है, उनको कहीं ना कहीं आपको भी जीतना है, आपको हासिल करना है। ये उनकी सिचुएशन लगती है कि किसी भी हद तक जा सकते हैं, किसी के खिलाफ जा सकते हैं अगर उनको कोई रोकने की को-, कोशिश करता है तो। आने वाले कुछ घंटों में ये पर्सन मुझे लगता है कि सब कुछ छोड़कर आपके पास आना चाहते हैं, सब कुछ भुलाकर एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, सब कुछ पीछे छोड़कर आपके साथ आपको लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं। ऐसी FEELINGS इनकी मुझे नजर आती है। दो कार्ड्स आ रहे हैं, दोनों लेंगे। हर्मिट का कार्ड, अभी तक पर्सन भटक रहे थे, रास्ता नहीं दिखाई दे रहा था, और पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। पेज ऑफ सोर्ड्स का कार्ड ये कहता है कि पर्सन तो गए आपसे दूर, लेकिन आपको भुला नहीं सके। ये पर्सन आपको 24 घंटे याद करते रहे, या जिस दिन से ये आपसे अलग हुए तब से ये पर्सन कहीं ना कहीं आपको ही याद कर रहे हैं। Page of swords new beginning का भी कार्ड है, बचपना भी दिखाता है इस पर्सन का। ये पर्सन एज में थोड़े से कम हो सकते हैं, मैच्योर नहीं है, शादी की उम्र नहीं है, ये भी यहाँ पर मुझे नजर आता है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है इस पर्सन को अगर आप समझाएंगे, समझकर बात करेंगे, तो ये मुझे लगता है कि आपके लिए परफेक्ट लाइफ पार्टनर हो सकते हैं। लेकिन कभी कभार ये हड़बड़ा जाते हैं या, अ, गल-, जल्दबाजी में कुछ ना कुछ ऐसा फैसला लेते हैं जिसके वजह से आपको तकलीफ होती है, उनको भी तकलीफ होती है। तो यहाँ पर हर्मिट का कार्ड ये कहता है कि पर्सन अकेले पड़ चुके हैं और उनको अभी कहीं ना कहीं आपके प्यार का एहसास हो रहा है कि आपके यहाँ पर आना है, आपका साथ निभाना है। तो ये मुझे हर्मिट की एनर्जी ये कहते हैं कि ये पर्सन ने बहुत सोच सोच कर परेशान होने के बाद ये फैसला लिया है कि इनको आपके पास आना है किसी भी हाल में। ये मुझे यहाँ पर नजर आता है। आने वाले कुछ घंटों में जरूर यहाँ पर बार बार ट्रैवलिंग की एनर्जी आ रही है, पता नहीं क्यों, कि कुछ ही घंटों में या 72 आवर्स में, नेक्स्ट 72 आवर्स में पर्सन आपकी तरफ ट्रैवल करके आ सकते हैं। ये बार बार एनर्जी आ रही है।
नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, आज वॉन्ड्स की एनर्जी आपने देखा बहुत ज्यादा है। हो सकता है आप एरीज, लियो, साजिटेरियस से बिलोंग करते हैं, मेष राशि, सिंह राशि या फिर धनु राशि हो सकती है। आपकी बर्थ डेट बारह हो सकती है, आपकी बर्थ डेट चौदह हो सकती है, आपकी बर्थ डेट पाँच हो सकती है, आपकी बर्थ डेट तीन हो सकती है, चार हो सकती है। ये कुछ बर्थ डेट्स मुझे यहाँ पर नजर आती है। साथ ही साथ यहाँ पर मुझे स्ट्रांगली लगता है कि पर्सन आपको लेकर फाइनल डिसीजन पर पहुँचने वाले हैं। एक डिसीजन ऐसा होता है ना जहां पर मुझे वही करना है जो मेरा दिल कहता है। मतलब आज उनकी एनर्जी ऐसी है कि उनको लगता है कि ये जो मैं करने जा रहा हूँ मुझे किसी का नहीं सुनना है, किसी का मुझे कुछ भी फैसला नहीं सुनना है, मेरा फैसला है, मेरी जिंदगी है और मुझे वही करना है जो मुझे लगता है। ये अचानक टैक्सी लेकर आ सकते हैं, अचानक कोई कैब बुक करके आ सकते हैं, अचानक बाइक लेकर आ सकते हैं, अचानक ट्रेन पकड़ कर आ सकते हैं, कैसे भी हो ट्रैवल करके आ सकते हैं आपसे मिलने के लिए। और ये बहुत बड़ा सरप्राइज हो सकता है। मतलब अभी तक अगर वक्त बहुत ही बुरा चल रहा था, क्योंकि ये पर्सन ने आपका अगर साथ छोड़ा, ये पार्टनर ने आपको कहीं ना कहीं पीछे छोड़कर वो आगे निकल गए, आपका साथ छोड़ा, या जिंदगी के राह पर इस पर्सन ने वादा करके भी आपको जैसे कि साइड में कर दिया था, तो ये कहीं ना कहीं ये पर्सन को ये सब चीजें रियलाइज हो रही है, ये सब चीजें ही इस पर्सन को सोचने पर मजबूर कर रही है आपके बारे में, और इसकी वजह से ये पर्सन आपकी तरफ जरूर आएंगे हंड्रेड परसेंट। आपको क्लेम करना है फोर्टीन नंबर को, थर्टीन नंबर को और ट्वेल्व नंबर को। ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन पता नहीं क्या होने वाला है, लेकिन बहुत ही ब्यूटीफुल वक्त आपकी जिंदगी में जरूर आएगा। सिर्फ और सिर्फ आपको नेगेटिव सोच से दूर रहना है, नेगेटिव लोगों से दूर रहना है। जो लोग, जो लोग आपके बारे में बुरा सोचते हैं उनसे दूर रहिए, क्योंकि वो आपको कभी फायदा नहीं पहुंचाएंगे या आपको आपका नुकसान ही होगा ऐसे लोगों से, क्योंकि नेगेटिव है तो आपका बुरा ही सोचेंगे, बुरा ही चाहेंगे। आपको पता चलता है कि आपके लिए कौन सही है कौन गलत है, तो वो चूज करना बहुत जरूरी है। और कुछ कार्ड्स लेकर देखते हैं, उसके बाद, उसके बाद हम लव ऑरेकल से भी चेकआउट करेंगे कि पर्सन ऐसी क्या बातें आपको कहना चाहते हैं जो कि वो एक्सप्रेस नहीं कर सकते। यहाँ पर देखिए, एक दूसरे के लिए बने हुए हो, ये सोलमेट कनेक्शन है। ये डेस्टाइंड पार्टनर आपके हो सकते हैं, आपके डेस्टिनी में, आपके भाग्य में इस पर्सन को लिखा हुआ है। तो एक दूसरे के लिए बने हुए हो आप लोग और एक दूसरे के बिना कहीं ना कहीं अधूरापन भी महसूस करते हो। तो ये पर्सन कहीं ना कहीं अभी मुझे लगता है ना कि उनको फील हो रहा है कि आपका साथ छोड़कर उन्होंने बहुत बुरा किया या आपके साथ जब थे तो बहुत खुश थे। तो ये सोलमेट कनेक्शन है, इनका दिल आपके लिए धड़कता है, ये आपके बिना कदी ये आपके बिना कभी भी खुश नहीं रह सकते और ये खुशी ढूंढते हुए आपके पास जरूर पहुंच जाएंगे। आपके पार्टनर मेल हो सकते हैं, फीमेल हो सकते हैं, फिर भी आपकी तरफ आने की कोशिश करेंगे, आपकी तरफ आने के बारे में सोच विचार करेंगे, ये मुझे लगता है। इनकी इमोशंस और FEELINGS, लव वाली FEELINGS बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग है। आपको खोने से डरते हैं और मुझे ये भी फील होता है जैसे कि ये पर्सन ने आपको अपना मान चुका है या माना है, भले बीच में दूरियां रही है, बीच में no contact सिचुएशन रहा है, नहीं रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं पर्सन को अभी ये फील होता है ना कि आप उनके लिए सही हो। द मैजिशियन यानी कि न्यू बिगिनिंग का कार्ड है और जो आप चाहोगे वही आप पाओगे, या जो आप मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं, इस पर्सन के लिए दुआ मांग रहे हैं, वो दुआ आपकी कबूल होते हुए मुझे नजर आती है। यानी कि आपको लगता है ना कि मेरा प्यार सच्चा है या मेरे को यूनिवर्स के ऊपर विश्वास है, मेरे सारे सपने सच होंगे तो जरूर होंगे। मैजिशियन का कार्ड ये कहता है कि जो जो आप चाहोगे या जो सपने आपके टूट चुके थे, जो सपने आपके अधूरे रह चुके थे, वो पूरा होने का वक्त अभी आ चुका है। तो कहीं ना कहीं एक नंबर न्यू बिगनिंग यहाँ पर मुझे लगती है और आपके प्यार को भुलाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रहा है आपके पार्टनर को, और वही एक बात है जो कि इस पर्सन को मजबूर कर रही है आपकी तरफ आने पर। पॉजिटिवली मुझे लगता है ना इसमें बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी आ रही है आपके पर्सन कि कहीं ना कहीं उनको आपके बिना नहीं रहा जाता है और ये जल्द से जल्द आपकी तरफ आने के बारे में सोच रहे हैं या ऑलरेडी ये निकल चुके हैं। थोड़े लोगों के लिए ऑन द वे हो सकते हैं आपके पार्टनर, या इनकी तरफ से जैसे कि इन्होंने सोचा है कि आज आपको अनब्लॉक करके आपके साथ बात करना है तो आपको कॉल मैसेजेस आ सकते हैं। एक नंबर का कार्ड है, आपको स्ट्रांगली इसे क्लेम करना है और आपको ये लिखना है I claim new beginning, thank you universe, क्योंकि बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है और कहीं ना कहीं प्यार खत्म नहीं होगा। ये मुझे लगता है ना कि एक दूसरे के लिए बने हुए हो, क्योंकि यहाँ पर देखिए टू ऑफ कप्स है, दो नंबर का कार्ड और एक नंबर का कार्ड न्यू बिगिनिंग, और एक दूसरे के लिए बने हुए हो, प्यार खत्म नहीं हो रहा है, चाहे कुछ भी हो, पर्सन बताए नहीं बताए, ये गुस्सा करे ना करे या FEELINGS कुछ भी हो, पर्सन आज आपसे उतना ही प्यार करते हैं जितना कि पहले से करते थे। तो इनका प्यार कम नहीं हुआ, ना ही इस रिश्ते के बारे में उन्होंने जैसे कि सोचना बंद किया है, सोच रहे हैं इस रिश्ते के बारे में। देखिए यहाँ पर क्या बात है, आप देखिए नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी ये कहती है कि पर्सन का फैसला हो चुका है कि आना ही है आपकी तरफ, इस पर्सन को रीयूनियन करना ही है, आपके साथ रिश्ता ठीक ठाक करना है और फ्यूचर को लेकर सीरियस होते हुए नजर आते हैं।
इस पर्सन की सोच पूरी तरीके से बदल गई है। अभी तक ये पर्सन अगर आपको इग्नोर कर रहे थे, अभी तक पर्सन ने आपको ब्लॉक करके रखा था, तो अभी नहीं, और ब्लॉक सिचुएशन नहीं दे सकते ये पर्सन आपको, क्योंकि इनकी FEELINGS आपके साथ मैच हो रही है। आपकी जो एनर्जी है ना, उससे ये पर्सन कनेक्ट कर रहे हैं। उनको लगता है कि मेरा कोई इंतजार कर रहा है, उनको लगता है कि मुझे जाना चाहिए, मुझे उसको नहीं धोखा देना है, यानी कि आपको। उनको अभी ये रियलाइज हो रहा है कि उन्होंने जो वादा किया था या आपके साथ जो कस्में खाई थी, आपके साथ जो सपने देखे थे, उसे पूरा पूरा करने का वक्त आ चुका है। इस पर्सन को ये भी लगता है ना कि मुझे अपने लिए जीना है, आपके लिए जीना है, दोनों को आगे बढ़ना है इस रिश्ते में, ब्यूटीफुल फ्यूचर हमारा इंतजार कर रहा है। इस टाइप की रोमांटिक FEELINGS और थॉट्स इस पर्सन की स्ट्रांगली मुझे नजर आती है। तो ये पर्सन नहीं रुकेंगे, किसी के कहने पर भी नहीं रुकेंगे और इनकी FEELINGS इनको रोकने नहीं देंगी, रुक नहीं सकते। The fool की एनर्जी है, फिर से वही लगता है मुझे कि नए रास्ते पर चलने की कोशिश कर रहे पर्सन। हो सकता है कि उनसे गलतियां हो गई, उन्होंने बड़े-बड़े सपने देखे या आपको नहीं समझ पाए, या हो सकता है कि उनसे कुछ गलतियां हो गई, फूल थे या नादान थे कह सकते हैं आप, या नादानी में होकर इस पर्सन ने गलतियां की हैं। इनकी एज कम हो सकती है, कहीं ना कहीं आपकी बराबरी नहीं कर सकते, जैसा आप सोच सकते हैं वैसा वो नहीं सोचते हैं, हमेशा जैसे कि बुद्धू जैसे बिहेव करते हैं। तो कहीं ना कहीं अभी मुझे लगता है कि मैच्योरिटी के साथ हैंडल करेंगे आपके पार्टनर, और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि एज डिफरेंस आप दोनों में जरूर होगा। 10-12 साल का एज डिफरेंस हो सकता है, किसी के लिए 4-5 साल का डिफरेंस भी हो सकता है। तो मुझे लगता है कि ये मैच करना चाहते हैं आपके थॉट प्रोसेस के साथ, जैसा आप सोचते हैं या जो आप कहते हैं उसके ऊपर सोच रहे हैं, सोच विचार कर रहे हैं कि मुझे भी ऐसा ही सोचना है, मुझे भी आ, यानी कि उनको आपके जैसा ही बनना है या आपके जैसा सोचना है। जैसा आपको ये भी प्रॉब्लम आ गया तो आप रोना शुरू नहीं करते, आप हैंडल करते हैं, उसे फेस करते हैं, सामना करते हैं, मतलब उतनी कैपेबिलिटी आप में है। तो वो इस पर्सन को कहीं ना कहीं लगता है ना कि मुझे भी वैसा ही बनना चाहिए कि जिंदगी में जो भी मुसीबतें आती हैं, जो भी प्रॉब्लम्स आते हैं, उसका सामना कर सके। इस टाइप की FEELINGS है। तो नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है कि अधूरापन इस पर्सन का मुझे दिखाई देता है। पार्टनर आपके बहुत ज्यादा अकेले फील कर रहे हैं कि इनके पास पैसे हैं, इनके पास अच्छा जॉब है, इनके पास खानदान अच्छा है, फैमिली अच्छा है, सब कुछ है इनके पास, ऐशो आराम हो सकता है, लेकिन आप नहीं हो।
यानी कि ये ऐसा फील कर रहे हैं ना आपके पार्टनर, या फील कर सकते हैं आने वाले कुछ घंटों में कि मेरे पास सब कुछ होकर मैं क्यों इनकम्प्लीट फील कर रही हूँ या कर रहा हूँ, क्योंकि आपकी कमी को महसूस करने लगेंगे। मुझे ये लगता है कि ये पर्सन अभी भी आपको ही याद कर रहे हैं और आगे कुछ वक्त में मुझे लगता है कि और ज्यादा ये जो इनकम्प्लीटनेस है या जो मिसिंग एनर्जी है बढ़ने वाली है। पर्सन का ऐसा लगने वाला है जैसे कि इनके पास सब कुछ होकर भी कुछ भी नहीं है, खालीपन सा लगता है, अकेलापन सा लगता है। या फिर हो सकता है कि इनकी जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं, इनके जो भी डाउट्स होते हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं, लेकिन अभी कोई है ही नहीं जिसके साथ वो बात करें, जिसके मैसेजेस आए, जिनके रिप्लाईज आए, या जिनके कॉल मैसेजेस देखकर इस पर्सन के चेहरे के ऊपर स्माइल जैसी आती थी पहले, वैसा कोई कुछ होता नहीं है। अकेले से रहते हैं, गुमसुम से रहते हैं, काम पर फोकस्ड हैं, सैलरी लिया बस हो गया काम, घर के काम काज कर लिए, लेकिन वो हंसी खुशी का माहौल बिल्कुल नहीं है इस पर्सन की जिंदगी में। एक सीरियसनेस जैसा लगता है इस पर्सन को, और वो उनको नहीं चाहिए। उनको लाइफ एंजॉय करनी है आपके साथ, हर खुशी आपको भी देनी है और कहीं ना कहीं उनकी खुशी में आपकी है और आपकी खुशी में उनकी खुशी जुड़ी हुई है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन कंप्लीशन चाहते हैं। नाइन ऑफ पेंटिकल्स एक बहुत ही अच्छा कार्ड है, पॉजिटिव कार्ड है। नेक्स्ट कार्ड भी बहुत ही पॉजिटिव ही कार्ड है आज आ रहे हैं, कोई भी नेगेटिव कार्ड ऐसा तो आया नहीं है, सिर्फ एक ही कार्ड यहाँ पर नेगेटिव है जो कि है फाइव ऑफ सोर्ड्स। बाकी सभी कार्ड पॉजिटिव आए हैं। क्या बात है, यानी कि आने वाले बहत्तर घंटों में, आने वाले सेवेंटी टू आवर्स में बहुत कुछ पॉजिटिव होने वाला है आपके पार्टनर की तरफ से। याद रखें, आपको जरूर क्लेम करना चाहिए आज, आज का ये वीडियो, आज का ये रीडिंग। यहाँ पर स्ट्रेंथ का कार्ड, स्ट्रेंथ का कार्ड जैसे कि अकेलापन अगर था आपका और इस पर्सन ने आपको दिया था तो वही दूर कर सकते हैं, क्योंकि जो खुशी आपको ये पार्टनर दे सकते हैं वो आपको पूरी दुनिया में कोई चीज नहीं दे सकती। भले आप शॉपिंग करने जाएंगे, भले आपको आपके पास बड़ी गाड़ी आएगी, कुछ भी आएगी, लेकिन प्यार आपको यही पर्सन से मिलेगा, इसी पार्टनर से आपको मिलेगा। तो वो आप चाहते हैं। आप नहीं चाहते महंगे गिफ्ट्स, या आप नहीं चाहते महंगी महंगी चीजें आपके पास हो, आपको नहीं चाहिए। आप जो भी आपके पास है उसमें खुश हैं और आगे भी खुश रहेंगे, लेकिन आप ये चाहते हैं कि ये पर्सन लौट कर आए, ये पर्सन आपके साथ पहले जैसा रिश्ता रखे, कॉल मैसेजेस करे, आपके साथ बात करे, कम से कम बात तो करे। मिलने नहीं आए, अगर लॉन्ग डिस्टेंस है या काम के सिलसिले में दूर है तो ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन एटलीस्ट आप चाहते हो कि दिल में, दिन में कुछ टाइम ये पर्सन आपके साथ बात करे, तो ये होने वाला है। ये पर्सन आपको कॉल मैसेजेस कर सकते हैं और पर्सन आपको एक्सेप्ट भी करेंगे। अगर ये रिश्ता अगर सीक्रेट रखा था, जैसे कि आप दोनों को ही पता था और आपने बोला था कि अभी हमको किसी और को नहीं बताना है, सीक्रेट लव रिलेशनशिप हो सकता है, तो ये अपनी फैमिली से बात करने वाले हैं, ये मुझे लगता है, शादी के बारे में, आपके बारे में, कि वो आपको पसंद करते हैं।
ऐसे आपके पार्टनर की FEELINGS आज निकल कर आ रही है। तो जो अगर आप पीछे पड़े थे आपके पर्सन के कि बात करो हमारे बारे में फैमिली से या हमारे रिश्ते के बारे में, और वो मना कर रहे थे उस वक्त, तो आज उनकी एनर्जी है कि मुझे अभी बात करनी है। और उनको ये भी लगता है ना कि रिश्ता अगर टूटा है या रिश्ते में दूरी है तो फिर भी आप रुके होंगे उनके लिए, आप वेट करोगे। ये भी एनर्जी उनमें कॉन्फिडेंस दिखाई देता है कि मेरे को मेरे प्यार के ऊपर भरोसा है, मेरे को मेरे पार्टनर के ऊपर भरोसा है कि मेरा इंतजार करेगी या करेगा। इस टाइप की उनकी FEELINGS है। Next is seven of cups. Seven of cups मुझे ऐसा लगता है ना कि सही डिसीजन पर्सन ने नहीं लिया, आपका साथ छोड़ा या उनकी समझ में नहीं आ रहा था उस वक्त, जिस वक्त ये ब्रेकअप हुआ था, no contact हुआ था या ये आप पर्सन आपसे दूर चले गए थे, तो उस वक्त उनकी समझ में नहीं आया। तो अभी वो फील कर रहे हैं कि मैंने सही वक्त पर सही चुनाव क्यों नहीं किया। मेरे पास दिमाग था, मेरे पास एबिलिटी थी, मैं पढ़ा लिखा हूँ या पढ़ी लिखी हूँ, तो मैंने अपने लिए सही क्या है गलत क्या है क्यों मेरे समझ में नहीं आया, ऐसे सोचकर परेशान मुझे लगता है। सेवन ऑफ कप्स एक नेगेटिव कार्ड है जहां पर पर्सन उलझे हुए नजर आते हैं। तो हो सकता है पास्ट में उलझे हुए थे, लेकिन अभी कहीं ना कहीं आपके ऊपर फोकस्ड है कि जाना है आपके पास, जा निभाना है इस रिश्ते को, सब कुछ ठीक करना है, इस टाइप की FEELINGS है। तो मुझे लगता है पॉजिटिविटी आ रही है आपके रिश्ते में। और टेन ऑफ सोर्ड्स आप देख सकते हैं, bottom of the deck ten of swords की एनर्जी है। और ये कार्ड ये कहता है कि एंड हो रहा है, no contact सिचुएशन को वो खत्म करना चाहता है। टेन ऑफ सोर्ड्स हो गया, बहुत दर्द झेल लिया उन्होंने, बहुत दर्द दिया आपको, और अभी नहीं, अभी वो खुशी के बारे में सोचना चाहते। जो भी चैप्टर था आप दोनों के बीच, ये बहुत कुछ सिखा कर गया आपको कि अगर आपको इस पर्सन के साथ आगे तक जाना है तो क्या-क्या आपको करना होगा। सेम सिचुएशन आपके पार्टनर की भी मुझे नजर आती है कि उनको भी पता है कि इस रिश्ते में उसको कैसे बर्ताव करना है, कि किस लहजे से उनको बात करनी है, किस टाइप से बात करनी है। अगर इस रिश्ते को वो बचाना चाहते हैं तो उनका एक्शन कैसे होना चाहिए, आपको कैसे, आपको क्या पसंद है, कैसी किस तरीके से बात करनी है, या किस तरीके से कोई भी सिचुएशन जब जिंदगी में आता है तो एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ना है, ये समझ गए हैं। तो पॉजिटिव मुझे लगता है ये आ, वक्त आपकी जिंदगी में बुरा वक्त खत्म होकर एक अच्छा वक्त आ रहा है। कुछ हम देखेंगे हिडन लव मैसेजेस पर्सन की तरफ से, लव ऑरेकल डेक से कि क्या है। उसके पहले हम यहाँ पर लकी नंबर्स की बात करेंगे। मैंने आपको 12, 13, 14 बोला था कि लकी नंबर्स है।
उसके बाद जो है सात नंबर, एक नंबर लकी है, नौ नंबर लकी है, आठ नंबर आपके लिए लकी हो सकता है, एट एट यहाँ पर दो बार आ चुका है और दो नंबर आपके लिए लकी है। नेक्स्ट जो राशि की बात करें तो सभी बारह राशि यहाँ पर है, उसमें है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि, कुंभ राशि, उसके बाद है एरिस, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि, धनु राशि, उसके बाद जो राशि यहाँ पर आई हुई है कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, मकर राशि, वृषभ राशि, कन्या राशि। ये कुछ राशियां यहाँ पर स्ट्रांगली मुझे नजर आती है जो कि बहुत ही बारह राशियां हैं और बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स यहाँ पर। आज का जो रीडिंग है ना वो यहाँ पर अगर देखा जाए तो 90% पॉजिटिव कार्ड्स आए हुए हैं। इसका मतलब कि आने वाले बहत्तर घंटों में एक अच्छा वक्त आपकी जिंदगी में आ रहा है, आपका मैनिफेस्टेशन काम कर रहा है और जो आपके पर्सन को आपकी तरफ आने पर मजबूर करे। कुछ लव मैसेजेस देख लेंगे आपके पर्सन की तरफ से क्या है लव मैसेजेस, क्या वो कहना चाहते हैं या कौन सी चीजें उनको बहुत ज्यादा सता रही है। यह है मिस्टेक्स, यानी कि पर्सन को पता चल गई है कि उनकी गलतियां क्या हैं और वो चाहते हैं कि काश मैं पीछे जाकर सब कुछ ठीक करता या जो भी मुझसे गलतियां हुई है उसे मैं सुधार पाता, लेकिन ऐसा कभी इंसान नहीं कर सकता है। जो हो चुका वो हो चुका। आगे आप ध्यान दे सकते हैं कि फिर से वो गलतियां आपसे ना हो। तो मुझे ये लगता है कि पर्सन पास्ट मिस्टेक्स को लेकर बहुत ज्यादा स्ट्रेसफुल सिचुएशन में है, आपका सामना नहीं कर सकते, क्योंकि जब आपको पता चलता है ना कि मेरी गलती हो गई तो आपको शर्म सी आ जाती है कि मुझसे गलती हो गई। लेकिन बहादुर इंसान किसको कहते हैं? जो अपनी मिस्टेक्स एक्सेप्ट करे और आगे बढ़े कि हो गई मुझसे मिस्टेक, अभी मुझे आगे सावधान रहना है और वो मिस्टेक्स मुझे फिर से रिपीट नहीं करना है। उसे कहते हैं कि चतुर इंसान या बहुत ही एक्टिव इंसान आप कह सकते हैं। तो इस टाइप की फीलिंग्स भी मुझे नजर आती है। नेक्स्ट कार्ड है confusion. I feel unclear about where we stand, यानी कि अगर कंफ्यूजन था, क्योंकि यहाँ पर भी कंफ्यूजन की एनर्जी आई है, सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी, जहां पर कंफ्यूज थे पर्सन, उनको नहीं पता था कि इस रिश्ते में फ्यूचर है नहीं है, क्या वो गलत कर रहे हैं इस रिश्ते में आकर, क्या आप उनको समझ पाएंगे, क्या वो आपको खुश रख पाएंगे। ये थोड़ा कंफ्यूजन अगर था तो अभी क्लैरिटी मिलने का वक्त आ चुका है। कंफ्यूजन का कार्ड ये कहता है कि पास्ट एनर्जी उनकी कहती है। यहाँ पर इनसेपरेबल, यानी कि पर्सन आपसे जुदा नहीं हो सकते, पर्सन आपसे अलग रहकर खुश नहीं रह सकते, ये वो कहना चाहते हैं। कितना ब्यूटीफुल कार्ड है देखिए, our love is always there despite the distance, यानी भले हम कितने भी दूर एक दूसरे से क्यों ना हो, हमको कोई जुदा नहीं कर सकता, हमको कोई अलग नहीं कर सकता। तो प्यार कितना गहरा है आप ही सोचिए, और ऐसे रिश्ते में आगे बहुत ही अच्छा फ्यूचर है। तो क्लेम कीजिए इस एनर्जी को। आज के रीडिंग में इतना ही। Thank you all of you, thank you angels and thank you universe.